सिर्फ तीन दिन ये दो चीजे रात बर पानी में वीगो कर सुबे दूद में उबाल कर पीलो पूरी जिंदगी आपको सुगर की बिमारी, कॉलोस्ट्रोल की बिमारी, पेट के रो, मोटापा, खून की कमे, एनिंद्रा, आँखों की समस्या और ये दिल से जुड़ी बिमारियां आपको कभी नहीं होंगी नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वुड़े में हम आपको एक ऐसे चमतकारी नुस्खे को बना कर दिखाएंगे दोस्तों आपने करना क्या है? सिर्फ दो चीजे लेनी हैं और इनको रात बर पानी में वीबो कर आपने रख देना है और सुबे इनको दूद में उबाल कर आपने पीना है और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे तब आप देखेंगे कि आपके सरीर की पूरी कमजोरी बेलकुल जड़ से खतम हो जाएगी और आपके सरीर के अंदर सांड जैसी फोलादी ताकत आजाएगी दोस्तों आपके सरीर की इम्यून पावर रोगों से लड़ने की सकती बहुत अधिक बढ़ जाएगी और दोस्तों वैसे भी यदि हमारे सरीर की रोगों से लड़ने की सकती हाई होगी तब हम बहुत त्रहें की बीमारियों से बचे रहेंगे दोस्तो यदि आपको diabetes की बीमारी है दोस्तो तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वर्दान की त्रहें काम करेगा तो चलिए दोस्तो सबसे पहले आपको बताते हैं कि इस नुस्खे को आपने अपने घर पर बनाना कैसे उसके बाद आपको बताएंगे इस नुस्खे के चमतकारी फाइदों के बारे में दोस्तो इस नुस्खे की जो मुख्य समगरी है जो पहली मुख्य समगरी है वो है दोस्तो अक्रोट वालनेट दोस्तो अक्रोट को को नहीं जाना दोस्तो अक्रोट के फाइदे बहुत सारी हैं दिल से लेकर पेट तक की और दिमाग तक हर त्रहें की बीमारी का इलाज कर देता है दोस्तो अक्रोट इसको brain food के नाम से भी जाना जाता है हमारे पेट के लिए, सरीर के लिए, दिल के लिए अखरोट एक वर्दान की त्रह काम करता है और हमारे सरीर को बहुत त्रह की बेमारियों से बचाने का काम करता है दोस्तों आपने क्या करना है? चार अखरोट की गिरी लेकर रात बर एक इलास पानी में बेगोकर रखते हैं या एक कटोरी पानी में बेगोकर रखते हैं दूसरा जो से में मुखे समगरी हैं वो है दोस्तो किस्मिस और दोस्तो किस्मिस के फायते भी हम सभी जानते ही हैं दोस्तो हमारे सरीर में सांड जैसी ताकत बरनी हो, हमारे सरीर के अंदर नई उर्जा का संचार करना हो, या सरीर में खून की कमे का इलाज करना हो, या हमें पेट के रुग हो और इस ब्लड प्रैसर की बीमारी से बचाना हो, दोस्तो किस्मिस एक वर्दान की त्रहे काम करते ह दोस्तों आपने किस्मिस के लिए क्या करना है चार से पांच किस्मिस लेकर या आट से दस तक भी ले सकते हैं एक गिलास पानी में या एक कटोरी पानी में बेगरोकर रखते हैं अब जानते हैं सनुस्के को बनाने की विदी दोस्तों आपने क्या करना है सुबह जब आप उठे तो इन अखरोट को पानी से निकालने और इन किसमिस को भी निकालने और उसके बाद इन अखरोट को कोटले और एक गिलास दूद आग पर उबलने के लिए रखें और इसमें इनको डाल दें आपने इसमें मिसरी डालना च जमतकारी बदलाव महसूस होगा दोस्तो यदि इसका आप हरो स्यवन करें तो आपको कभी भी पेट स्यूड़ी कोई भी बिमारी नहीं होगी दोस्तो आपको पेट में गैस, कबज और एसिडिटी की समस्या नहीं होगी हमारा पाचनतंतर मजबूत हो जाएगा दोस्तो यदि हमारा पाचनतंतर मजबूत होगा तब हम बहुत रहें की बीमारीों से बच जाएगे दोस्तो इस नुस्खे को लेने से हमारे सरीर के अंदर खून की कमी नहीं होगी दोस्तो जदी आपकी आँखों की रोशनी कंजोर है और आप अपनी आँखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं दोस्तो तब भी ये नुस्खा आपके लिए एक वर्दान की त्रहे काम करेगा और आपकी आँखों के रोशनी को बढ़ा कर आपकी आँखों से इस चस्मे को उतार देगा दोस्तो क्या आपको एनिंदरा की बीमारी है और आप इस एनिंदरा की बीमारी से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पाना चाहते हैं ये एनिंद्रा की बिमारी हमारे स्रेट की बहुत तरहें की बिमारीनों को जन देती हैं। दोस्तो तब भी आपको इस नुस्खे को हर रोज सुवे बासी मों सेवन करना चाहिए। यदि आप ऐसा करेंगे तब आपको प्रोप पर नींदाएगी और आपकी एनिंद्रा की बिमारी बिलकुल सही हो जाएगी। दोस्तो क्या आपको सुगर की बिमारी हैं और आप अपने सुगर लेवल को कंट्रोल करना चाहते हैं और इसके कोंपलिकेशन से बचे रहना चाहते हैं। तो दोस्तो आपको इस नुस्खे का सेवन करना चाहिए। दोस्तो वैसे तो सुगर की विमारी में इस किस्मिस को लेने की सलहा नहीं दी जाती है। लेकिन आप इस नुस्खे के साथ किस्मिस का परियोग कर सकते हैं। लेकिन यदि आपको diabetes की बीमारी है, तब आप एक से दो किसमिस का ही परियोग करें, इससे अधिक आपको किसमिस का परियोग नहीं करना है, और दोस्तों यदि आप ऐसा करेंगे, तो इस सुगर की बीमारी की एकान जो आपके सरीर के अंदर कमजोरी आ जाती है, आप उससे हा काम करेगा, आपके blood pressure को control करने का कम करेगा, आपके सरीर में बड़े हूई bad cholesterol को सही करने का काम करेगा, और यदि आपको cholesterol की समस्या नहीं होगी, तब ना तो आपको heart blockage होगी, और ना ही heart attack होगा, दोस्तों यह नुश्का, यानि cholesterol का इलाज करेगा, blood pressure का हाइउग का हाइट इसके साथ में आपके दिल को भी मसबूत करने का काम करेगा तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी आज से ही सनुस्खे का पर्योग सुरू करतीजी और अपने सेरे को बलकूल निरोगी बना दीजी तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो अगर आप को हमारी वडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजी इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजी और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बैल का आइकोन है उसको भी दबा दीजे ताकि आपको हमारी सबी आने वाली वडियो की नोटिफकेशन आते रहे धन्यवाद लुष्ट।